Hello everyone, welcome to our channel. तो इस वीडियो में हम लेकर आए हैं कक्षा छः के विषय इंग्लिश के एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका का लेसन नंबर थर्ड। इससे पहले हमने lesson first, lesson two, assessment number first, second का सॉल्यूशन देखा है। अगर आपने किसी कारणवश कोई भी वीडियो मिस कर दिया है तो आप हमारी चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी है, वहाँ पर जाकर के उन वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं। और भी सब्जेक्ट्स के आप वीडियोस वहाँ पर जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ मैं आपको बताने जा रही हूँ लेसन नंबर थर्ड का सॉल्यूशन, जो कि आपका लेसन है The King And The Spider. तो इससे रिलेटेड क्वेश्चंस हैं आपके, तो चलिए देखते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है, what is the past tense of worry. Worry का पास्ट टेंस क्या हो जाएगा? वरीड। सेकंड है, make a compound word with rain and drop. तो कंपाउंड वर्ड मतलब यानी रेन और ड्रॉप को मिला करके एक आपको वर्ड बनाना है, तो क्या बन जाएगा? रेन ड्रॉप, बारिश की बूंद। क्वेश्चन थर्ड है, who taught the lesson to the king. यहाँ लिखेंगे अ लिटिल स्पाइडर। किसने सिखाया था एक लेसन किंग को? तो यहाँ लिखेंगे छोटी जो स्पाइडर, एक छोटी सी मकड़ी ने। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ है, where did the king hide himself. Answer लिखेंगे the king himself had to hide in a cave. Cave यानी गुफा। फिफ्थ क्वेश्चन है, the spider success day in climbing the wall. If the spider had given up what would have happened. तो लिखेंगे if the spider did not try to climb again and again it would fall and give up. तो इसी से सीख मिली थी राजा को, क्योंकि बार बार में स्पाइडर चढ़ती जा रही थी, गिरती जा रही थी, बार बार में चढ़ती जा रही थी, गिरती जा रही थी, आखिरकार उसे लास्ट में सक्सेस मिली। ठीक है, उसने गिव अप अगर कर दिया होता तो वो चढ़ नहीं पाती, पर उसने गिव अप नहीं किया था, वो चढ़ने में सक्सेस हुई। ठीक है, तो इसी तरह से विद्यार्थी जीवन में भी अगर एक बार फेल हो जाते हैं या किसी कारणवश कोई सक्सेस नहीं मिल पाती है तो हाँ, निराश होने की बजाय प्रयास करते रहना चाहिए, कभी ना कभी आपको सफलता जरूर मिलती रहेगी। ठीक है, चलिए देखते हैं question number six, what did the king learn from the spider. Answer लिखेंगे the king learn from spider try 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 till you success. Question seven है, arrange the following sentence in the sequence in which they appear in the story. तो यहाँ आपको अरेंज करने हैं दिए गए सेंटेंस को स्टोरी के अनुरूप। Once upon a time there was a king. The king was wise, brave and kind. People were happy in is his kingdom. Once a neighboring king attacked his country. Many of his soldiers were killed. The king was sad and worried.
अब देखेंगे असेसमेंट नंबर थर्ड का सॉल्यूशन। क्वेश्चन फर्स्ट है write the opposite of cruel. Answer लिखेंगे क्रूल यानी जो क्रूरता होती है जिसमें, क्रूर जिसे बोल सकते हैं, जिसमें दया भावना नहीं रहती है। इसका अपोजिट क्या हो जाएगा? विलोम शब्द हो जाएगा काइंड यानी दयालु। सेकंड क्वेश्चन है write any three qualities of the king. Quality लिखनी है आपको किंग की, राजा की। तो क्या लिखेंगे? The king was brave, kind and, यहाँ पर आपको दे रखा है सेंटेंस में, ठीक है। एक और आप लिख सकते हैं जैसे वो बहुत हेल्प करता था उसकी जो पीपल है उनको, ठीक है। तो ब्रेव भी लिख सकते हैं, ही इज़ ब्रेव, ठीक है, ही वॉज ब्रेव, काइंड, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन है complete the word puzzle using the word given in the box. आपको दिए गए जो वर्ड्स हैं इनका यूज करते हुए बॉक्स में इन्हें फिल करना है एक पहेली के रूप में, ठीक है। पजल है तो यहाँ जैसे बी से लिख देंगे बंडल, इसी तरह से लिख देंगे, ए लिखा हुआ है तो इसे कंप्लीट करेंगे टीम से, ए से लिख देंगे आर्मी, बी से लिख देंगे बंच और सी से लिख देंगे क्राउड, ठीक है। तो इस तरह से पूरा होता है आपका असेसमेंट नंबर थर्ड का सॉल्यूशन और लेसन नंबर थर्ड का भी सॉल्यूशन, ठीक है। तो हम लेसन के साथ साथ में असेसमेंट के सॉल्यूशन भी देखते जा रहे हैं। तो इसी तरह हम आगे के और भी चैप्टर्स के आपके सॉल्यूशन देखते रहेंगे। तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।